चलिए दोस्तों, आप लोग भी हमारे खेतों का नज़ारा देखिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं रोहिणी और ये देख सकते हैं आप लोग धनिया पत्ती लगी हुई है, लाल भाजी भी लगी हुई है हमारे यहाँ। ये खाद डली हुई है खेतों में ताकि दूसरा कोई चीज़ बो सके। ये हमारी मम्मी खाना खा रही हैं, मतलब नाश्ता कर रही हैं अभी। तो आप देख सकते हैं कि ये खाना खा रही हैं। चलिए हम आपको और भी अपने खेतों की सैर कराते हैं। ये देखिए मूलियाँ लगी हुई हैं, मूरा जो भी आप लोग बोलते हो इसको। ये देखिए मम्मी मंगाई थी मूली तो हमने उखाड़ ली है, अब उनको खिलाएँगे, उसको साफ़ करेंगे। पानी इसलिए ज़्यादा ले आया था कि मूली भी धो लेंगे। और वीडियो हमने रिकॉर्ड नहीं कर पाया था तो। और ये देख सकते हैं खेत साइड आ गए हम लोग। ये देखिए हमारे भैया भाभी हैं जो त्यौहार में भी लगे हुए हैं, मेहनत कर रहे हैं, बहुत सी मेहनती हैं। ये देखिए भैया ने भाभी को गट्ठा उठा दिया है धान का। अब भैया खुद ही अपने हाथों से ये गट्ठा उठाएँगे। और ये पूरा खेत अपने हाथों से ही काटा है। एक खेत बस नहीं, मतलब तीन चार एकड़ हैं, अपने हाथों से काटते हैं, बहुत मेहनत करते हैं। आज त्यौहार तक को उनको फुर्सत नहीं मिलती है। तो आप देख सकते हैं ये लेके चले गए। तो चलिए हम आपको और भी खेतों का नज़ारा दिखा रहे हैं। तो ये देखिए मूली ही मूली नज़र आ रही है हमारे खेतों में। तो ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है, खाने के साथ खाते हैं। इस समय तो चने की भाजी हुआ है, ये देख सकते कितनी सुंदर दिख रही है मूली। ऐसे ही हमारे यहाँ धंधा पानी होता है। तो ये देख सकते हैं कि बहुत ये सब मूली ही मूली दिखा रही हैं, आप लोग देख सकते हैं। अच्छी मूली लगी हुई हैं, एक ख़राब बिल्कुल भी नहीं होती हैं। हमारे यहाँ की बहुत ही अच्छा धंधा पानी होता है। ये ये दवाई ववाई से केमिकल दवाइयाँ डाल के यूज नहीं होता। ये खातू से, हम गोबर की खाद से ही धंधा पानी करते हैं। ये मम्मी को हमने चाबी दे दी, पैसे निकालने के लिए लिए थे। तो ये देख सकते हैं। अब हम आपको अपने खेतों का और भी नज़ारा दिखा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ भाई की भाई की भाजी लगी हुई थी तो वो बाज़ार में बिक चुकी है। तो अब और जाते हैं बड़े भैया लोगों के खेत में कि देखते हैं कि क्या लगा है उनके खेतों में। ये मम्मी की पालक अलग बुई हुई है, ये देख सकते हैं पालक है, लाल भाजी है। और ये भैया लोगों की नहानी वहानी भी बनी हुई है। ये देखिए बड़ी भाभी लोगों की कितनी अच्छी भाजी लग रही है। ये मूली भी बुबी हुई है इसमें। और बहुत ही अच्छे खेतों का नज़ारा है हमारे यहाँ, बहुत ही कुछ लग जाती है। भाभी की मूलियाँ लगी हुई हैं, ये देख सकती है पाइप डला हुआ है, ऐसा ही पानी लगाना पड़ता है। तो अब भाई भतीजे लोग हैं तो ऐसी डाल रखते हैं, उसको लपेटते लपेटते नहीं। खैर ये देखिए ये प्याज लगी हुई है, इसका बीज बनेगा प्याज जो लगा देते हैं, प्याज को सीधा लगा देते हैं तो वो तैयार हो जाता है बीज के लिए, फूल आ जाएँगे इसमें। और ये लहसुन भी लगी हुई है, बहुत ही बिर्री हो गई है, लेकिन खैर अब भाभी अकेले हैं तो कितना काम करें, काफ़ी थक जाती हैं। और उनके भाई लड़ बच्चे भी हैं दो ठो, तो वो भी करते हैं, अब एक धंधा पानी करते हैं। ये देखिए हम आपको मीठी नीम का पेड़ दिखा रहे हैं कि आप देखिए ये कितनी अच्छी मीठी नीम है और इसकी खुशबू भी कितनी अच्छी आती है। इसको इसका अपन इससे रायता भी बघारते हैं, कढ़ी भी बघारते हैं और नमकीन भी अच्छा बघार लगता है, बहुत ही अच्छा है। हम लोग हमेशा इसी का उपयोग करते हैं। अब चलिए देख तो लिया है कि क्या क्या लगा है, तो चलिए ये देखिए मूली देख सकते हैं, एक बार और देख लीजिए आप लोग। और हम चलते हैं अब घर के लिए। भाभी के यहाँ बहुत ही अच्छा रोज़गार लगा रहता है। इस समय धान की कटाई हो रही है तो ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता धंधा पानी में, लेकिन ठीक है भाई लोग ख़रीद के लेके आते हैं मंडी से और फिर बाद में बेचते हैं। ये देखिए मम्मा की हमारे भाजी लगी हुई है, बहुत ही अच्छी भाजी लग रही है। और बताइए किस किस को लाल भाजी पसंद है, आप लोगों को पसंद हो तो प्लीज़ कमेंट में बताएँ। Thank you for watching, thank you so much, bye.
Thank you.